नमस्कार, मैं अभिषेक राज इजी वे कोचिंग में आप सभी का स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज संडे है और संडे सवाल एपिसोड नंबर 86 आपके सामने लेकर आ चुके हैं और इस एपिसोड में हम चर्चा करते हैं आपके का। आप जो सवाल हमसे करते हैं उन सवालों का हम जवाब देने का प्रयास करते हैं जिससे आपका जो कैरियर है और बेहतर हो सके। अगर आप भी इस एपिसोड का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आपको भी इस फॉर्मेट में कमेंट करना होगा। जो इस फॉर्मेट में कमेंट करता है उसी का सवाल को हम नेक्स्ट आने वाले संडे में संडे सवाल में शामिल करते हैं। फॉर्मेट कुछ इस तरह का है कि सबसे पहले अपना नाम लिखना है, इसके बाद अपना ट्रेड लिखना है, अपना एज लिखना है मतलब उम्र लिखना है, राज्य का नाम लिखना है, इसके बाद अपना प्रश्नों को लिखना है। और भी कोई जानकारी आप अपने बारे में दे सकते हैं तो इसके अलावा भी दे सकते हैं जिससे और हम अच्छे तरह से आपके बारे में हम सुझाव दे सकें। तो ये फॉर्मेट में आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़े तो आप लोगों को मालूम है कि एक मुहिम हम लोग छेड़ चुके हैं कि रेलवे ग्रुप डी में ITI लागू होना चाहिए और ITI के साथ साथ जो टेक्निकल syllabus होते हैं उससे भी सवाल पूछे जाना चाहिए। उसके लिए भी हम लोग तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए भी हम लोग अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं। आप सभी से गुजारिश है कि इस लड़ाई का हिस्सा आप भी बनिए। तो बनने के लिए 28 अक्टूबर को मतलब सोमवार को सुबह 10 बजे ये ट्वीट होने वाला है। ट्वीट क्या होगा? Trade syllabus in group D, और पहला अक्षर आपको कैपिटल लेटर लिखना होगा। अगर आप ये सब नहीं कर पाते हैं तो ट्विटर अकाउंट है मेरा इंजीनियर अभिषेक राज, इसे फॉलो कर लीजिएगा। इस पे हम ट्वीट करेंगे, आप कॉपी पेस्ट करके क्या कर सकते हैं, ट्वीट कर सकते हैं। तो आप तैयार रहेंगे। दूसरा, हम लोग मेल करने वाले हैं, ईमेल कर रहे हैं सारे आरआरबी को, मंत्री महोदय को कि भाई हमारा जो ग्रुप डी है उसमें ITI लागू किया जाए, ITI के साथ साथ उसमें ITI से syllabus भी लागू कर दिया जाए। इसके लिए ये टेलीग्राम ग्रुप है जहां पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। और ये मैसेज रहा, इसी मैसेज को फॉरवर्ड करना है, ये ग्रुप में हम डाल चुके हैं, आप कॉपी पेस्ट करके ईमेल आईडी भी डाला हुआ है कहां पर आपको मेल करना है, ये सारी चीजें कर सकते हैं, ठीक है। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि रेलवे ग्रुप डी में अगर ITI लागू होता है तो हम करने वाले हैं आपके लिए रेलवे ग्रुप डी के कोर्स को 100% फ्री। तो आप इजी वे ग्लोबल एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रख लीजिए, क्योंकि बहत्तर घंटे के लिए ये कोर्स को हम फ्री करेंगे, तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। पहला प्रश्न क्या है भाई? अखिलेश राज है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, बिहार से है। क्वेश्चन इनका कि सर ITI करने के बाद सीआईटीएस करे या रेलवे से Apprenticeship करे, कौन सा बेटर रहेगा? एज इनका सत्रह साल है। देखिए, पहली बात है कि सीटीआई मत करिए, सीटीआई अभी मत करिए, और Apprenticeship भी हम अभी नहीं करने के लिए बोलेंगे, ठीक है ना। दोनों काम अभी नहीं करना है। ये दोनों काम कब करेंगे आप? जब आपकी एज 20 साल हो जाएगी तब, क्योंकि 25 साल तक Apprenticeship करने का मौका दिया जाता है। अब हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं, बोलने के पीछे कारण समझिए। अगर आप Apprenticeship करने जाते हैं तो अपने जिंदगी का बेहतरीन एक साल बर्बाद करेंगे, वहां पे कुछ सिखाया नहीं जाएगा और Apprenticeship का आगे फायदा भी नहीं मिलेगा। इस वजह से हम मना कर रहे हैं कि Apprenticeship नहीं करना है। सीआईटीएस हम इसलिए मना कर रहे हैं क्योंकि सीआईटीएस करने के बाद तीन साल का एक्सपीरियंस खोजता है जो आपके पास अभी नहीं है, और सीआईटीएस करने के बाद जो नौकरी मिलती है वो ITI में अनुदेशक की नौकरी आती है, उसमें आपको नौकरी मिलता है। फिलहाल हर जगह भर्ती आ चुकी है और आने वाले दस सालों तक तो कोई भर्ती आने वाली नहीं है, इसीलिए अपना समय को खराब ना करें। सबसे पहले आप तैयारी करें। सत्रह साल का आप हैं, कम से कम एक से दो साल अपना समय दीजिए तैयारी में, ठीक है। इससे क्या फायदा होगा कि जब आप उन्नीस साल का होंगे तब तक आपकी तैयारी सौ परसेंट हो जाएगी और इस तैयारी की वजह से आप बहुत सारे फॉर्म भर पाएंगे और कहीं ना कहीं आपको सरकारी नौकरी मिल जाएगा। लेकिन Apprenticeship करने से, सीआईटीएस करने से कोई नौकरी नहीं मिलने वाला है बाबू, तो परेशान नहीं होना है। अगर आपको जितना जल्दी हो सके उतना नौकरी का ही तैयारी करना चाहिए। बाद में जब आपकी तैयारी हो जाएगी, मतलब लगेगा कि हम एकदम बिल्कुल तैयार हैं, अब कोई भी एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं, तब इसके बाद आप Apprenticeship करने चले जाइए या सीटीआई करने चले जाइए, दोनों जगह आपको समय मिलेगा, रिवीजन करते रहिएगा और फॉर्म को अप्लाई करते रहिएगा, तैयारी करते रहिएगा। लेकिन अगर अभी चले गए तो जिंदगी बर्बाद होगा, ये बात सोच लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है रवि, इनका एज 18 साल है और हरियाणा से है। ट्रेड इनका इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स है, 22-24 में पास आउट है, सेशन इनका ही है ITI का। क्वेश्चन कि सर जी आपने नेक्स्ट संडे को बताया कि आप Apprenticeship करने से पहले एक साल तैयारी कर लो, तो सर जी मैं किस कोर्स ज्वाइन करूं कि आप मुझे गवर्नमेंट ITI में टीचर बनना है। ठीक है, ठीक है, मैंने बोला था कि तैयारी कर लो, तैयारी करना ही ज्यादा उचित है। इसके लिए आप मेरे यहां से फाउंडेशन बैच ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना, फाउंडेशन बैच और ये फुल कोर्स वाला ज्वाइन करिएगा। इसमें क्या है कि आपको टेक्निकल के साथ साथ मैथ, रीजनिंग, जीके जीएस और साथ ही साथ online practice set, offline practice set, बहुत सारी चीजें आपको मिलता है। इसके वजह से आप एक बेहतरीन तैयारी कर पाएंगे। और इसके बाद आपको अगर टीचर बनना है ITI में तो सीआईटीएस एक कोर्स होता है, ये कोर्स कर लीजिएगा। और कोर्स करने के बाद तीन साल का एक्सपीरियंस मांगता है और तीन साल एक्सपीरियंस जब हो जाएगा तो भर्ती आएगा तो फॉर्म अप्लाई करेंगे तो नौकरी मिल सकता है, ठीक है। तो आप पहले तैयारी करिए, एज अभी आपका अठारह साल ही है तो ज्यादा परेशान नहीं होना है, ठीक है ना। बीस के बाद आप टीचर वगैरह बनने का प्रयास करिएगा। फिलहाल अपने आप को तैयार करिए गवर्नमेंट जॉब के लिए, पूरी तरह से बढ़िया से तैयारी कर लीजिए, तब जाकर बाबू आपको नौकरी मिलने वाला है, ठीक है। आगे बढ़े तो तौसीफ है और इनका फिटर ट्रेड है, तेईस साल है, मध्य प्रदेश से। क्वेश्चन है कि सर जी Apprenticeship डब्ल्यूसीएल से करें या बीएचएल से करें? तो बाबू Apprenticeship डब्ल्यूसीएल से करिए, पहली बात, क्योंकि यहाँ Apprenticeship के लिए भर्ती भी निकाली जाती है वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड में, ठीक है।
दूसरा सवाल है कि डब्ल्यूसीएल से करने में क्या फायदा रहेगा सर जी? फायदा यह है कि डब्ल्यूसीएल में भर्ती जो निकाली जाती है वो Apprenticeship वाले बच्चों के लिए स्पेशल निकाली जाती है, तो ये आपको फायदा हो जाएगा। Apprenticeship के बाद पॉलिटेक्निक करने में क्या फायदा मिलता है क्या? Apprenticeship करने के बाद पॉलिटेक्निक, बीटेक, पीएचडी करते रहिएगा, करने से कुछ नहीं होने वाला है, तैयारी में करिए, ठीक है ना, तैयारी करिए। Apprenticeship के साथ साथ फिटर का कोर्स लेकर आप तैयारी में लगे रहिए। तैयारी करना इंपॉर्टेंट है। जब तक आपके पास नॉलेज नहीं है, एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, आप कुछ भी कर लीजिए नौकरी नहीं मिलने वाला है। तो सबसे प्राइमरी काम है कि पढ़ाई करना, और वैसा पढ़ाई करना जो आपको गवर्नमेंट एग्जाम में सफल, सफल करा दे। उसके लिए इजी वे कोचिंग का जो फाउंडेशन बैच है आप ज्वाइन कर लीजिए, उसके माध्यम से आप क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो अभिषेक शर्मा कोपा ट्रेड है इनका और एज 22 साल है, हिमाचल प्रदेश से हैं। और क्वेश्चन है कि सर मैंने इस साल सीआईटीएस कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में कंप्लीट किया है, अ, जाना चाहता हूं ITI इंस्ट्रक्टर में, Apprenticeship का एज एक्सपीरियंस काउंट होता है क्या? देखिए Apprenticeship को एज एक्सपीरियंस कहीं कहीं काउंट करता है, कहीं नहीं करता है, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि आप कौन से राज्य में फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं। जैसे बिहार में करिएगा तो नहीं काउंट करेगा, हरियाणा में नहीं काउंट करेगा, यूपी में एक बार काउंट किया था। तो ये डिपेंड करता है कि भाई काउंट करेगा नहीं करेगा। आपके, आप अपने यहाँ पता कर लीजिएगा हिमाचल प्रदेश में कि वहां ऐसा होता है कि नहीं होता है, ठीक है। फिलहाल सीआईटीएस कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और अभी एज आपका 22 साल ही है तो गवर्नमेंट जॉब पर भी फोकस करिए। अभी भरी एक भर्ती निकल कर सामने आई है कोपा के लिए, कोपा के लिए भर्ती आई है जिसमें 5-6 सीटें हैं, जिसका नाम है सीएसआईआर। सीएसआईआर में सीटें निकली है कोपा के लिए। आप जाकर फॉर्म को अप्लाई कर दिए, तैयारी करिए, नौकरी मिल जाएगा। और इजी वे कोचिंग में आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, अवेलेबल है फुल, अ, अ, फाउंडेशन कोर्स को आप ज्वाइन करके इसका तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट है, अ, हुकुम, अ, बहादुर, ये फिटर से हैं, बरेली से हैं। और ये बोले कि सर, अ, बहुत सारे एग्जाम दिए हैं, आपकी वीडियो देखकर मोटिवेशन मिला है और 6 मंथ से 2 एग्जाम दिए हैं। एमपीपीसीएल में 72 नंबर आया है इनको, जो 13 नंबर से रह गए हैं, ठीक है। बोल रहे हैं कि बहुत अब हमें ये लगता है कि हम एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे, हमारे अंदर हिम्मत आ गई है। बिल्कुल बाबू सही बात है। अगर आप ढंग से पढ़ाई करते हो और तैयारी करके एग्जाम में जाते हो तो एग्जाम डेफिनेटली आप क्वालिफाई कर जाएंगे। देखिए किस्मत में भी कुछ चीजें डिपेंड करती है, 12 नंबर 2 नंबर से छूट रहा है तो कोई बड़ी बात नहीं है, आज नहीं तो कल आपको नौकरी मिल जाएगा, लेकिन आप वहां तक पहुंच जा रहे हैं ये बड़ी बात है। और आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरे तरफ से कि आप हमारी बातों को समझकर 6 महीने से आप तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम भी दिए और एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस भी किए हैं और आपको ये फील हो गया है कि आपको नौकरी मिल सकता है, बिल्कुल आपको मिलेगा, ठीक है। इसी तरह सभी बच्चों को मैं बोलता हूं कि आप लोग थोड़ा सा इस बात को समझिए कि सबसे प्राइमरी काम है पढ़ाई करना, और ITI का syllabus बेहद ही आसान होता है, बस पढ़ाने वाला आपका ढंग का होना चाहिए। आराम आराम से पढ़ के छह महीने साल भर में अपने आप को तैयार कर लेंगे और भर्ती का टेंशन नहीं लेना है। हर महीने भर्ती निकाली जाती है, जिसका तैयारी होगा उसके लिए पांच सीट या दस सीट मायने नहीं रखता, उसको एक ही सीट चाहिए, वो क्वालिफाई कर जाता है। तो इन जैसे आप भी हुकुम बहादुर जैसे आप भी काम करिए और आपको भी नौकरी मिलेगा, बस थोड़ा पेशेंस रख के तैयारी करनी होगी, ठीक है। नेक्स्ट है शुभम कुमार, और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, अठारह साल एज है, बिहार जहानाबाद से। और क्वेश्चन है कि सर इस बार जो ग्रुप डी में आने वाला है इसमें ITI कंफर्म रहेगा? बिल्कुल रहेगा, ITI लागू रहेगा, कंफर्म है। और बोल रहे हैं कि ITI के टेक्निकल कोर्स से भी प्रश्न आता है कि नहीं आता है? अभी तो फिलहाल नहीं आता है, लेकिन आने वाले दिनों में हम लोग इसके लिए प्रयास कर रहे हैं कि ITI से भी प्रश्न पूछा जाए। फिलहाल के लिए ग्रुप डी में टेक्निकल सवाल नहीं पूछा जाता है, जो पहले syllabus है। आने वाले दिनों में इस, इसके लिए प्रयास किया जा रहा है, लेकिन ITI लागू है इस बात की कंफर्मेशन है, हंड्रेड परसेंट कंफर्मेशन है, ठीक है। आगे बढ़े तो नेक्स्ट सवाल है हमारा विभव श्रीवास्तव का, जो इनका एज बाईस साल है, ओबीसी से है, इलेक्ट्रीशियन सेकंड ईयर में, कानपुर से है, उत्तर प्रदेश, टेंथ में छप्पन परसेंट है, बारह में अड़सठ परसेंट है और ITI कोपा ट्रेड से किए हैं बानवे परसेंट के साथ, ठीक है। एडीसीए किए हैं छियानवे छियानवे परसेंट के साथ, ट्रिपल सी का भी कोर्स किए हैं और बीबीए भी कर रहे हैं जिसमें पचहत्तर परसेंट है। बहुत सारी डिग्री आपने लिया है और एज अभी आपका बाईस साल है, ठीक है। करंट में ये ITI कर रहे हैं, इलेक्ट्रीशियन से सेकेंड ईयर में है और चौरानवे परसेंट है। आप बोल रहे हैं कि हमको यूपी पीसीएल टी टू और यूपी आरवीएनएल टी टू में जाना चाहता हूं, आपका फुल फाउंडेशन बैच मैंने परचेज कर रखा है, तैयारी अच्छी हो रही है, क्या करूं सर मेरा सिलेक्शन हो जाए, जल्दी बताइए प्लीज। तो बाबू इसके लिए आपको ये काम करना है कि, कि बस पढ़ाई करनी है और नियमित रूप से पढ़ाई करनी है, डेली पढ़ाई करनी है और सबसे ज्यादा क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना है। जो भी चैप्टर पढ़ाई करें उसका क्वेश्चन का प्रैक्टिस करिए और साथ ही साथ जो भी क्वेश्चन गलत हो रहा है उसको, उसको जाकर देखिए, उसका थ्योरी चेक करिए कि गलत क्वेश्चन हुआ क्यों है, क्या आपका कंसेप्ट क्लियर है कि नहीं क्लियर है। मतलब अपनी गलतियों पर ज्यादा काम करिए, जितना हो सके क्वेश्चन का प्रैक्टिस करते रहिए। और मार्केट में बहुत सारे क्वेश्चन बैंक है, यूथ पब्लिकेशन का भी क्वेश्चन बैंक ले सकते हैं। हमारा जो क्वेश्चन ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट है वो तो आपको मिला हुआ है, उसका भी प्रैक्टिस करिए, सबका प्रैक्टिस करिए और जहां भी गलती हो रहा है उसको सुधारने का प्रयास करिए, नौकरी आपको जल्दी मिल जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। लोगों को पता है कि नवंबर लास्ट तक आपका सीबीटी वन का एग्जाम होने वाला है एएलपी का। तो एएलपी के एग्जाम के लिए सीबीटी वन के लिए हमारे पास प्रैक्टिस सेट उपलब्ध हो गया है। निन्यानवे रुपए में आपको तीस प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा और इसका आंसर की के साथ डिटेल सोल्यूशन भी है, ठीक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा ग्रुप डी का कोर्स हम फ्री करने वाले हैं, लेकिन अभी फिलहाल पचास परसेंट डिस्काउंट पर चल रहा है, लेकिन इंतजार कर लीजिएगा, आपको ग्रुप डी का कोर्स फ्री हो जाएगा, बहत्तर घंटे के लिए डाउनलोड करके रखे रहिएगा। बाकी रेलवे के सभी कोर्स पे अभी फिलहाल में बीस परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, जिसमें आरआरबी टू जीरो आप कूपन कोड लगाकर परचेज कर सकते हैं। RRB two zero dash A B H I डालेंगे तो रेलवे के कोर्स पे आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और फाउंडेशन बैच वाले जितने भी बच्चे हैं जिनको फाउंडेशन बैच से तैयारी करनी है, रेलवे के साथ पीएसयू में भी जाना चाहते हैं, बिजली विभाग में भी जाना चाहते हैं, तो ये सारे बच्चे फाउंडेशन कोर्स पे दस परसेंट का डिस्काउंट ले सकते हैं। इसके लिए F O U N D dash one zero डालेंगे तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। जो बच्चे ITI कर रहे हैं तो ITI के लिए स्पेशल हम लोगों ने कोर्स डिजाइन कर रखा है। बारह सौ निन्यानवे में टोटल सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे। दो एक साल वैलिडिटी है और पूरे वन फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों पढ़ा दिया गया है। Study material, practice set, video lecture सब दिया हुआ है, ठीक है। मात्र बारह सौ निन्यानवे में है और बीस परसेंट का डिस्काउंट भी आपको अलग से मिल सकता है। अगर आप coupon code I T I dash two zero apply करिएगा तो आपको बीस परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। आज का संडे सवाल बस इतना ही था। अगर आप भी हमारे संडे सवाल का हिस्सा बनना चाहते हैं तो जो फॉर्मेट हम बताए हैं उस फॉर्मेट में कमेंट कर सकते हैं और आपके कमेंट को अगले संडे सवाल में शामिल करने का प्रयास करेंगे। कुछ भी दिक्कत हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।